आप देख रहे हैं आज का वैदिक विचार, वैदिक राष्ट्र की प्रस्तुति। हम प्रतिदिन वैदिक विचार के माध्यम से, वेद मंत्रों की सूक्तियों के माध्यम से, वेद मंत्रों की उक्तियों के माध्यम से हमारा जीवन, मनुष्य का जीवन किस प्रकार से उन्नति के पथ पर अग्रसर रहे, हम कैसे अपने जीवन को चलाएं, हमारे जीवन में किस प्रकार के गुणों का विकास हो जिससे कि हम उन्नति करते रहें, इन सभी विषयों पर हम वैदिक विचार प्रस्तुत करते हैं। बंधुओं, माताओं, बहनों, आज का वैदिक विचार है मैं अपनी वाणी से मीठा बोलूं। वाचा वदामि मधुवत, मैं अपनी वाणी से मीठा बोलूं। यह अथर्ववेद के पहले कांड के चौंतीसवें सूक्त के चौथा मंत्र है। मैं अपनी वाणी से मीठा बोलूं। हे परमात्मा, मेरी वाणी मधुरता को प्राप्त करती रहे। सत्यम वद प्रियम वद, हम सत्य तो बोले किंतु प्रियता के साथ में बोले। बंधुओं, यह मनुष्य को ही देन परमात्मा की है कि हमको हंसना आता है, हमें बोलना आता है और हमें सोचना आता है। हंसना, बोलना और सोचना केवल मनुष्य मात्र को आता है, मनुष्य इतर किसी प्राणी को नहीं आता। वेद की उक्ति में एक और जगह कहा गया, जिह्वा में अग्रे मधु, मेरी जिह्वा के अंदर मधु टपके, मेरी जिह्वा में मधुरता हो, वांग में आशयस्तु, हे परमात्मा मेरी वाणी में शक्ति हो। ध्यान देना, इस वाणी के दो कार्य हुआ करते हैं, ये ज्ञानेंद्रिय भी है और कर्मेंद्रिय भी है। जब किसी व्यक्ति की पहचान होती है तो वह वाणी से होती है। वाणी हमारी मधुरता को प्राप्त करेगी तो हम अपने जीवन के जो लक्ष्य हैं वह प्राप्त करने में हम सहायक होते हैं, हमें सरलता मिल जाती है। एक कहानी मुझे इस समय याद आ रही है। एक बार एक ब्रह्मचारी जो पहली बार ही संसार में आया था, अपने गुरुकुल से निकला तो गुरुकुल के आचार्य ने कहा थोड़े से चावल ले लो, और उन चावल को लेकर के पोटली में कच्चे चावल लेके चलता रहा। जब वो गया, गांव में रुका, गांव में रुकते हुए उसने क्या देखा कि एक माता बाहर थी। उसने कहा, माताजी मैं भूख से व्याकुल हूँ और मुझे भोजन बनाने के लिए कुछ सुविधा चाहिए, मेरे पास में चावल है। माँ ने कहा कि नहीं, मैं भोजन तुम्हें खिला दूंगा। नहीं, मैं ब्रह्मचारी हूँ, मेरे साथ में पाथे अर्थात जो भोजन बनाने की सामग्री, कच्ची सामग्री, वह मेरे पास में है।
कहा ठीक है बेटा, बना लो। जैसे ही वह बनाने लग गया तो बनाते समय ही जैसे घर के अंदर वह एंट्री करता है तो उसका जो दरवाजा था बहुत छोटा था। वो अपनी उस माँ से बोलता है, माँ अरे ये बहुत छोटा दरवाजा है और इस दरवाजे में यदि किसी कारण से कोई भैंस मर जाए आपके अंदर जो है और मर जाए तो कैसे आप निकालोगे? तो माँ ने कहा, ब्रह्मचारी शुभ शुभ बोलो, अशुभ नहीं बोलते। जब थोड़ा अंदर गया, जब जल जलते समय चूल्हे को देखा, उसने कहा तुम्हारा छप्पर तो यह बहुत नीचा है, कहीं आग लग जाए तो कैसे करोगे? तो माँ को बहुत गुस्सा आया। माँ ने कहा ब्रह्मचारी इधर आओ। क्या क्या हुआ? कहने लगे इधर आओ। जब आए देखा तो जो भोजन वो बना रहा था ब्रह्मचारी, उस हांडी को उसके वस्त्र में का वस्त्र दिखाओ और वस्त्र में डाल दी और डालने के पश्चात वो निकल चला। निकलते समय लोगों ने पूछा ये क्या टपक रहा है, ये क्या है? तो उस ब्रह्मचारी ने कहा ये वाणी का रस टपक रहा। बंधुओं, हम अपनी वाणी को मधुरता के साथ में बोलें और वाणी का नियंत्रण बहुत आवश्यक है। जिस व्यक्ति ने वाणी पर नियंत्रित कर लिया, ध्यान देना, वाणी पर नियंत्रण करना बहुत आवश्यक इसलिए भी है कि आपकी जो बाहर की वेशभूषा है वह तो दिखाई पहले दे जाती है, किंतु उसके पश्चात जब आप वाणी से बोलते हैं, आपकी जैसी वाणी होगी वैसा पानी, अर्थात जैसी आप बोलते हैं वैसा ही कर्म करते हैं। इसलिए महाराज भरतरी ने बहुत सुंदर सी बात लिखी है। उसने लिखा है कि संस्कार युक्त वाणी ही, विनम्र वाणी ही सबसे बड़ी वाणी कहलाती, सबसे बड़ा आभूषण है। केयूराणि न भूषयन्ति पुरुषं, केयूराणि न भूषयन्ति पुरुषं, हारा न चन्द्रोज्ज्वल, न स्नानं न विलेपन कुसुमं, नालङ्कृता मूर्धजा, वाण्येका समलं करोति पुरुषं, या संस्कृता धार्यते, क्षीयन्ते खलु भूषणानि सततं, वाग्भूषणं भूषणम। महाराज भरतरी बहुत अच्छी सुंदर सी बात लिखते हैं। वो लिखते हैं केयूराणि न भूषयन्ति, हम चाहे शरीर में बाजूबंद बहुत सुंदर से क्यों न लगा लें, वो भूषण नहीं है, वो आभूषण नहीं है। चंद्रमा के समान उज्जवल बहुत सुंदर सा हार क्यों ना पहन लें, वह भी हमको आभूषित नहीं करता। चाहे हम स्नान कर लें, चाहे हम उबटन कर लें, चाहे हम फूल लगा लें, चाहे सिरों के सिर की जो सज्जा उसको हम कर लें, किंतु याद रखना वो आपका आभूषण नहीं है। फिर क्या आभूषण है? कहते हैं आगे, वाणी का समलम करोति पुरुषम। वाणी ही केवल एकमात्र ऐसी है जो हमको अलंकृत करती है, आभूषण से सज्जित कर देती है। और कैसी वाणी? या संस्कृता धार्यते। जो मनुष्य वाणी रूपी आभूषण को, सही संस्कार युक्त वाणी को धारण कर लेता है, विनम्रता रूपी वाणी को जो धारण कर लेता है, वास्तव में वही सबसे बड़ा आभूषण को धारण करता है। क्यों? क्योंकि क्षीयन्ते खलु भूषणानि, संसार में जितने भी आभूषण हैं वो सब क्षीयन्ते, नष्ट हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। क्षीयन्ते खलु भूषणानि सततम वाग्भूषणम भूषणम, वाणी का जो आभूषण है वही स्थायित्व रहता है, वही संसार के अंदर सबको बताता है। आओ बंधुओं, वाचा वदामि मधुवत, हम अपनी वाणी से मीठा बोलें, मधुरता से बोलें, सत्यम वद प्रियम वद, सत्य बोले, प्रिय बोले। हंसना, बोलना, सोचना मनुष्य को आया है, हमको आया है, उसको हम सीखें। इन्हीं शब्दों के साथ आओ हम वाणी के संयम को समझें, वाणी के जीवन में क्या महत्ता है इसको समझने का प्रयास करते रहें। वाचा वदामि मधुवत, इसको अपने जीवन में धारण करें। आप देख रहे हैं वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल पर आज का वैदिक विचार। मैं वाणी से मीठा बोलूं, मेरी वाणी में मधु टपके, मधुरता ही मधुरता हो। ओम शांति शांति शांति।